Challa gal di ve gani turge dila de jani dukhan di।
Hey guys, आपने Instagram पर ये वीडियो देखा होगा, बहुत ज़्यादा वायरल है और जो प्रीव्यू में मैंने वीडियो दिखाया है ये सबसे ज़्यादा वायरल है। आपने इस वीडियो में नोटिस करा होगा कि स्टार्टिंग में इसका ब्राइट इफेक्ट ऐड करा हुआ है एंड एकदम से मिडिल में डार्क इफेक्ट ऐड हो जाता है। इस तरह का इफेक्ट गाइस आप अपनी वीडियो में कैसे अप्लाई करेंगे, आज की इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं। तो गाइस वीडियो काफ़ी ज़्यादा सिंपल है एंड काफ़ी इंटरेस्टिंग है, सो आप एंड तक वीडियो में बने रहें। एंड गाइस वॉइस के लिए माफ़ी चाहती हूँ because आज मेरी तबीयत थोड़ी सी डाउन है, तो आपको एडजस्ट करना होगा। I hope आपका वीडियो अच्छे से एडिट होगा। सो गाइस बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को बनाने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं वी एन एप्लीकेशन को। इजीली प्ले स्टोर पर मिल जाता है, तो इंस्टॉल कर लीजिएगा। ओके, एंड जब आप इंस्टॉल करके ओपन करेंगे इस तरह का इंटरफेस आपको मिलेगा। गाइस इस वीडियो को बनाने के लिए आपको एक ही वीडियो की ज़रूरत है, तो आप अपना वीडियो रिकॉर्ड कर लें अच्छे से। जैसा कि आपने वायरल रील्स देखी होंगी उसके अकॉर्डिंग आप कैसे भी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड उसके बाद यहाँ पर इंपोर्ट कर लेना। इंपोर्ट करने के लिए नीचे राइट हैंड कॉर्नर पर आपको ब्लू प्लस का आइकॉन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। Then यहाँ मिडिल में न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन मिलता है सीजर का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ से गाइज मैं रैंडम एक वीडियो ले लेती हूँ। ये इस तरह से आपको सेलेक्ट कर लेना है। नीचे राइट हैंड कॉर्नर से ब्लू फॉरवर्ड का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। आ जाते हैं अपने एडिटर के अंदर। फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो डिफ़ॉल्ट क्लिप है एंड में, इसको डिलीट कर लेना है सेलेक्ट करके, because ये जब हम वीडियो सेव करते हैं फ़ोन गैलरी में तो हमारे वीडियो के एंड में ऐड हो जाता है, सो इसको डिलीट करना ज़रूरी है। Now guys drop down पे क्लिक करेंगे एंड 9.16 की रेशियो सेलेक्ट कर लेंगे। ओके, इसके बाद इस वीडियो को आप देख लें सही से एडजस्ट है स्क्रीन पर या नहीं, नहीं है तो कर लें एडजस्ट। ओके, अब गाइस कुछ भी नहीं है, जैसा कि मैंने आपको कहा ये वीडियो बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। बस यहाँ पर म्यूज़िक ऐड आपको करना है और म्यूज़िक के लिए आप क्या करेंगे, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा आपको मेरे टेलीग्राम चैनल का, उसको ओपन करना है और आप डायरेक्टली उस रील तक पहुंच जाएंगे जो रील आपको डाउनलोड करनी है। तो उस रील पर जाएं और डाउनलोड कर लें, अपनी फ़ोन गैलरी में सेव कर लें। जब रील सेव हो जाता है उसके बाद आपको यहाँ ऊपर टैप टू ऐड म्यूज़िक के ऊपर क्लिक करना है, क्योंकि उस रील वीडियो से अब आपको रील म्यूज़िक यानी कि केवल ऑडियो एक्सट्रैक्ट करना है। ओके, एक्सट्रैक्ट करने के लिए आपको ऊपर टैप टू ऐड म्यूज़िक के ऊपर क्लिक करना है। Then first option मिलता है म्यूज़िक का, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। Now guys right hand corner पर आपको प्लस आइकॉन मिलता है, क्लिक कर लें। एंड थर्ड ऑप्शन मिलता है एक्सट्रैक्ट फ्रॉम वीडियो का, इसके ऊपर क्लिक करना है। Now guys terms conditions okay कर लेनी है और यहाँ से वो वीडियो ले लें जो आपने टेलीग्राम से डाउनलोड किया होगा। तो यहाँ से मैं ले लेती हूँ इस वीडियो को। Now guys यहाँ से आपको ओके कर लेना है, ओके कर लें। Then top में आपका जो वीडियो है सेव हो जाता है, यहाँ से आपको चूज़ कर लेना है एंड यहाँ नीचे राइट हैंड कॉर्नर से डन कर लें। ओके, डन कर लिया। अब गाइस आपको क्या करना है, म्यूज़िक को सुनना है और म्यूज़िक के अकॉर्डिंग अपने वीडियो को टू पार्ट में डिवाइड करना है। तो मैं पहले सुन लेती हूँ, उसके अकॉर्डिंग ट्रिम कर लेती हूँ, वीडियो को स्प्लिट कर लेती हूँ। इसके बाद आपको बताती हूँ कि आप ड्यूरेशन क्या रखेंगे अपने फर्स्ट पार्ट की। ओके ओके, यहाँ पे आपको म्यूज़िक सुनना है, यहाँ से स्प्लिट करना है। स्प्लिट का ऑप्शन आपको फोर्थ नंबर पे मिल जाता है, ये आपको करना है। अब आप देख सकते हैं आपका जो फर्स्ट वीडियो क्लिप है यानी कि फर्स्ट पार्ट है, उसकी ड्यूरेशन आप रखेंगे 3.70 सेकेंड, यानी कि इतनी ड्यूरेशन से आपको स्प्लिट करना है। ओके, now guys जो आपका सेकंड वीडियो है, सेकंड पार्ट है, उसको भी स्प्लिट कर लें क्योंकि हमें म्यूज़िक तक ही इसको रखना है, एक्स्ट्रा पार्ट डिलीट कर लें। ओके, ये हो गया। अब गाइस जैसा कि मैंने आपको बताया कि वीडियो की जो इफ़ेक्ट है कैसे अप्लाई करना है, स्टार्टिंग में इस तरह से ब्राइट होगा एंड उसका जो सेकंड होगा यानी कि मिडिल में जो इफ़ेक्ट है वो डार्क होगा। तो ये कोई इफ़ेक्ट नहीं है गाइस, ये करना बहुत ज़्यादा आसान है और बहुत ही ईजिली आप कर पाएंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, आपका जो वीडियो है वो तो ब्राइट ही रहेगा, या अगर ब्राइट नहीं रहेगा तो आप फ़िल्टर के ऊपर क्लिक करें और यहाँ से आपको बहुत सारे ब्राइट इफ़ेक्ट्स मिल जाते हैं। आप यहाँ से कोई भी फ़िल्टर यूज़ कर लें या एडजस्ट पे क्लिक करके इनकी ब्राइटनेस बढ़ा लें। ओके, इसको इस तरह से आगे आगे करके इसकी ब्राइटनेस बढ़ा लें। जैसे कि आप देख रहे हैं मैं इसको आगे की तरफ इंक्रीज़ कर रही हूँ तो ब्राइटनेस बढ़ती जा रही है। तो अगर आपका वीडियो लो क्वालिटी का है तो आप ब्राइटनेस बढ़ा लें, ये मैं आपको बता रही हूँ। अगर ठीक है, जैसे कि मेरा वीडियो है वो ठीक है तो मुझे ब्राइटनेस बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ से कर लेते हैं डन। ये, ये केवल आपके लिए ऑप्शनल है, आपकी ब्राइटनेस कम है तो बढ़ा लें, नहीं है तो ठीक है, तो आपको फर्स्ट पार्ट को वैसे ही रहने देना है जैसा कि वो है। हमें ध्यान देना है सेकंड पार्ट पे। अब हम अगेन फ़िल्टर पे क्लिक करेंगे। ओके, जैसा कि एडजस्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे गैस हमें इसकी ब्राइटनेस को बिल्कुल ज़ीरो कर लेना है इस तरह से। उसके बाद एक्सपोज़र को आपको ज़ीरो करना है, यानी कि माइनस हंड्रेड। उसके बाद थर्ड ऑप्शन में आएंगे ब्राइटनेस पे और, और इसकी ब्राइटनेस भी हमें बिल्कुल लो कर लेनी है, इतनी कि वीडियो हमारा दिखे लेकिन डार्क में दिखे। तो जितना डार्क आपको चाहिए उतना डार्क आप कर लें, इतना डार्क I think सही है। एंड यहाँ नीचे राइट हैंड कॉर्नर से डन कर लें। अब आप देखेंगे जब आप यहाँ से वीडियो को प्ले करेंगे तो आपका वीडियो इस तरह से डार्क में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके गाइज, आपको अगर फर्स्ट पार्ट में फ़िल्टर ऐड करना हो तो आ, कर सकते हैं। जैसे कि आपने प्रीव्यू वीडियो में देखा होगा कि फ़िल्टर ऐड भी करा हुआ है, तो यहाँ पर फ़िल्टर के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से गाइज हम एक अच्छा सा फ़िल्टर ले लेते हैं, जिससे कि हमारा जो वीडियो है वो थोड़ा सा इस तरीके से भी दिखाते हैं आपको, इस तरीके से। तो जैसे कि ये फ़िल्टर एकदम ब्राइट है, तो आप इस तरह भी कर सकते हैं। ये भी आपको अपने अकॉर्डिंग करना है, जो फ़िल्टर आपको अच्छा लगता है वो आप कर लें। यहाँ से डन कर लें। अब यहाँ से इस तरह से आएंगे और बिल्कुल हमारा वीडियो इस तरह से कन्वर्ट हो जाता है। इसको भी मैंने कहा कि डार्क ज़्यादा करना चाहें तो कर सकते हैं, उतनी ही आपको ब्राइटनेस कम कर लेनी है। ओके, तो एक बार मैं वीडियो प्ले करके दिखाती हूँ वीडियो कैसा बनता है।
challa ਕਰਦੀ ਆ ਵੇ ਤੁਰ ਕੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਦੀ ਦੁੱਖਾਂ ਦੀ।
ओके, तो गाइज इस तरह से आपका जो वीडियो है बिल्कुल परफेक्ट बनता है, वैसा ही जैसा आप चाहते हैं। और अब आप अपनी वीडियो को अपनी फ़ोन गैलरी में सेव कर सकते हैं। सेव करने के लिए आपको ऊपर टॉप राइट कॉर्नर से फॉरवर्ड कर लेना है। ओके, एंड यहाँ नीचे राइट हैंड कॉर्नर से आपको डन कर लेना है। Now guys save to album के ऊपर आपको क्लिक करना है एंड वीडियो आपका सेव हो जाता है। सो गाइस, जैसा मैंने आपको कहा था कि आपको एंड में आ, मुझे बताना ज़रूर है कमेंट करके वीडियो आपके लिए हेल्पफुल था या नहीं। और अगर आप चाहते हैं इसी तरह की trending रील से रिलेटेड ट्यूटोरियल्स आपको मेरे चैनल के थ्रू मिलते रहें तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.